Hello student, in this video we are going to start 19th chapter of EVS, that is fossil fuels and the health of the planet. So in this chapter we will study about what is a fuel, source of fuel, effect of over usage of fuel on the planet. So let's start the chapter. तो देखिए, जैसा कि नाम है चैप्टर का फॉसिल फ्यूल, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि फॉसिल फ्यूल होते क्या हैं। Fossil fuels which are created from plant and animal remains. Fossil fuel are created due to heat and pressure over a million of year. तो देखिए, फॉसिल फ्यूल वो होते हैं जैसे बहुत सारे प्लांट या फिर एनिमल जो है वो, जो उनकी डेड बॉडी है वो हमारे अर्थ में कई समय तक, है ना, लगभग मिलियन ईयर तक यदि अर्थ के अंदर दबी रह जाती है तो उसके जो रिमेन्स से हमें जो फ्यूल मिलता है उसे ही हम फॉसिल फ्यूल बोलते हैं। तो यहाँ पे यही बताया गया है कि मीनिंग ऑफ फॉसिल फ्यूल क्या होता है। तो earth has been in existence for billion of year. Throughout this time period creature have lived and died, plant and tree have bloomed and wilted. Where did their uh, remains go? Heat, water, wind and the sun along with the pressure from the air and within the earth have transformed these remains into. तो देखिए, वही जो मैंने आपको बताया है कि जब हमारे अर्थ के अंदर कई समय तक, मिलियन बिलियन ईयर तक जो हमारे एनिमल प्लांट्स के जो आ, मतलब एनिमल और प्लांट्स के जो रिमेन्स होते हैं, डेड बॉडी होती है, वो यदि हमारे अर्थ सरफेस के अंदर दब जाती है और उस पर क्या होता है, यदि बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा हीट का, वाटर, विंड या सन के कारण जो भी प्रेशर पड़ेगा, तो उससे क्या होता है कि वो जो रिमेन्स है वो ट्रांसफ़र हो जाते हैं फ्यूल पे, जिसे ही हम लोग फॉसिल फ्यूल बोलते हैं। तो देखिए, इसके पार्ट बताए गए हैं। प्लांट रिमेन्स से क्या बनता है, तो देखिए प्लांट रिमेन्स से बनता है कोल और एनिमल रिमेन्स से बनता है petroleum, by product of petroleum petroleum. तो देखिए, पेट्रोलियम के प्रोडक्ट क्या क्या होते हैं, नेचुरल गैस, पेट्रोल और डीजल। तो ये सब जो होता है वो फॉसिल फ्यूल से ही मिलके बनते हैं। प्लांट रिमेन्स से कोल हो गया, एनिमल से पेट्रोलियम और पेट्रोलियम की जो प्रोडक्ट है वो ये कहला गए। फिर हम लोग इसमें पढ़ेंगे यूज नीड फॉर फ्यूल। तो देखिए, फ्यूल की ज़रूरत हमें क्यों पड़ती है, तो आप भी ये चीज़ जानते हो कि फ्यूल की ज़रूरत हमें क्यों पड़ती है, है ना। तो इसमें हम लोग वन बाई वन करके स्टडी करेंगे। First is the domestic use. Have you observe your parents cooking in the kitchen. आप सबने देखा होगा कि आपके जो पेरेंट्स हैं वो किचन पे खाना बनाते हैं। In most home LPG liquid Liquefied petroleum gas is used in cylinder to help in cooking. जितने अधिकतर घर होते हैं, है ना, तो उसमें खाना बनाने के लिए सिलेंडर पे जो गैस होती है उसे बोला जाता है एलपीजी, जिसका फुल फॉर्म होता है liquefied petroleum gas. To help in cooking. In village people still use coal, wood and kerosene oil stove to prepare food. और वही विलेज में बहुत सारे लोग किसका यूज करते हैं, कोल का यूज करते हैं, क्योंकि चूल्हे वगैरह में खाना बनाया जाता है विलेज में, है ना। तो कोल हो गया, वुड हो गया, कैरोसिन, इनका यूज करके खाना को बनाते हैं। तो इस तरीके से, और ये भी जो जैसे कोल हो गया, वुड हो गया, कैरोसिन, एलपीजी, ये सब क्या है, यही तो फ्यूल है, इन्हीं के बारे में तो हमको पढ़ना है। तो यदि फ्यूल नहीं होंगे तो हम लोग खाना नहीं बना पाएंगे, इसलिए हमें खाना बनाने के लिए फ्यूल बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। Second is the commercial use. अब देखिए कमर्शियल यूज कैसे, there are many forms of commercial use such है। देखिए कमर्शियल यूज का मतलब होता है कि जिसका यूज हम लोग बिजनेस के पर्पज़ से करते हैं उसको कमर्शियल यूज बोला जाता है। तो इसमें जैसे आ गया इंडस्ट्रीज वगैरह, the production of iron and steel और manufacturers of product such as car, cooking gas, paint, fabric require fuel for running of high heavy industrial machinery. तो देखिए इंडस्ट्रियल में जैसे हमको आयरन स्टील का प्रोडक्शन करना है या फिर किसी भी प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग करना है तो उसके लिए हमें फ्यूल का यूज करना पड़ेगा और इस तरीके से इंडस्ट्री में हमें फ्यूल की रिक्वायरमेंट होती है। फिर second is the dry cleaning. तो देखिए ड्राई क्लीनिंग के लिए the the cleaning of the cloth without water such as silk, wool and other expensive fabric can not be done with water, petrol is used to dry clean them. देखिए आप लोग जानते हैं कि आप लोग जो कपड़े धुलते हैं वो किससे धुलते हैं, वाटर से धुलते हैं। लेकिन शायद आपको इस चीज़ को पता होगा कि जो एक्सपेंसिव क्लॉथ्स होते हैं जैसे सिल्क हो गया, वूल हो गया, है ना, इसके अलावा जो अदर एक्सपेंसिव फैब्रिक्स होते हैं उनको अपन यदि वाटर से धुलेंगे तो वो साफ़ नहीं होते, उसके लिए ड्राई क्लीनिंग के लिए देना पड़ता है कपड़े को। और जो ड्राई क्लीनिंग की जाती है उसमें पेट्रोल की हेल्प के द्वारा ड्राई क्लीन किया जाता है। आपने सुना होगा घर में कि आपकी मम्मी लोग बोलती हैं कि ये हमें साड़ी में ड्राई क्लीनिंग कराना है, कुछ ऐसे कपड़े होते हैं ना जिसे हम लोग घर पे क्लीन नहीं कर सकते, तो ड्राई क्लीनिंग में आ, किसका यूज होता है, पेट्रोल का यूज कर होता है, उसके द्वारा ड्राई क्लीन किया जाता है हमारे कपड़ों को। फिर है कॉस्मेटिक एंड मेडिसिन्स। तो, तो देखिए मेडिसिन और कॉस्मेटिक में कैसा इसका यूज होता है। Vaseline has petroleum jelly in it as do some medicinal preparation which need oily substances. तो देखिए जैसे जो हम लोग वैसलीन यूज करते हैं ना, आप लोग यूज करते होंगे ठंडियों में, तो जो वैसलीन होती है वो पेट्रोलियम जेली होती है, है ना। मतलब हमें कहाँ से मिलती है, फॉसिल फ्यूल से जो एनिमल रिमेन और प्लांट रिमेन अभी मैंने बताया ना, तो एनिमल रिमेन से हमें पेट्रोलियम प्राप्त होता है और पेट्रोलियम का ही, पेट्रोलियम के द्वारा ही जो है वो उसके कई प्रोडक्ट बनाए जाते हैं, जिनमें से वैसलीन और मेडिसिन्स भी होती हैं। तो इस तरीके से ये फ्यूल के यूज हो गए। तो आपको समझ में आ गया होगा कि हम लोग कहाँ कहाँ यूज करते हैं, डोमेस्टिक यूज में, कमर्शियल यूज में, है ना। कमर्शियल यूज जैसे हो गया जो बिजनेस वगैरह करने के लिए किया जाता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने इसके यूज़ देखे। Let's we move on our next topic, that is renewable source of fuel. Will the stock of fossil fuel last forever? No. Fossil fuel are a non-renewable source because they cannot be made in a factory. They will someday finish and not be renewed. तो देखिए जो फॉसिल फ्यूल होते हैं वो नॉन रिन्यूएबल सोर्स होते हैं और नॉन रिन्यूएबल सोर्स वो होते हैं जिसे हम किसी भी फैक्ट्री या फिर इंडस्ट्री पे बना नहीं सकते हैं। इनको बनाने पे बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, इसको हम लोग रिन्यू नहीं कर सकते हैं, तो इसे हम नॉन रिन्यूएबल सोर्स बोलते हैं। जैसे पेट्रोलियम वगैरह हो गया है ना, पेट्रोल डीजल, ये सब नॉन रिन्यूएबल सोर्स ही कहलाते हैं। It take million of year for plant and animal remains to form fossil fuel. Unfortunately, the demand for uh, fuels is greater than the supply of these fuels. This explains why your parents may be constantly worried about rising fuel price. तो देखिए ये जो है वही मैंने अभी बताया कि नॉन रिन्यूएबल सोर्स होते हैं, इनको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि प्लांट और एनिमल की रिमेन्स से ही फॉसिल फ्यूल बनाए जाते हैं। तो इसलिए आपके जो पेरेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा चिंतित रहते हैं इस इस चीज़ को सोच करके कि क्योंकि जो फ्यूल है उनके प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं क्योंकि इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है और फ्यूल हमारे पास लिमिटेड है, इसलिए इसकी जो प्राइस है वो बढ़ा दी जाती है। फिर है renewable source of fuel. Scientist was concerned at the rate at which mankind is using fossil fuel, the demand is constantly on rise and so is the pollution caused by the use of this non-renewable source. This is the main reason why the government of many countries including India are spending millions to create alternative source of fuel. These sources are renewable, they can be man-made or natural such as. देखिए जो रिन्यूएबल सोर्स क्यों बनाए गए, रिन्यूएबल मतलब क्या होता है, ऐसे सोर्स, ऐसे फ्यूल्स जिसे हम लोग फैक्ट्री या फिर इंडस्ट्री में बना सकते हैं। अब देखिए नॉन रिन्यूएबल सोर्स यूज किए जा रहे हैं फ्यूल के रूप में, लेकिन इसकी जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा है, वो डे बाय डे इंक्रीज हो रही है। तो आने वाले कुछ टाइम में क्या होगा कि वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी और हम लोग क्या करेंगे, कुछ भी नहीं कर पाएँगे। तो इसलिए जो हमारी गवर्नमेंट है वो इसके अल्टरनेट सोर्स के बारे में सोचती है और आ, ऐसे फ्यूल बनाती है जो कि मैन मेड और नेचुरल हों और जिससे पॉल्यूशन भी कम हो और ये रिन्यूएबल सोर्स की तरह काम कर सके, मतलब इसको आसानी से यदि ये ख़त्म हो जाए तो आसानी से इन्हें हम बना सकें। तो इसी को ही रिन्यूएबल सोर्स बोलते हैं। तो I hope आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी।
Natural energy source. Solar, wind and hydro engines are source which are natural and renewable. तो देखिए जो सोलर प्लांट होते हैं ना, विंड प्लांट होते हैं, हाइड्रो एनर्जीज वगैरह होती हैं, तो ये क्या होती हैं, ये नेचुरल होती हैं, नेचुरल सोर्स होती हैं और रिन्यूएबल है, मतलब इसे अपन दोबारा से बना सकते हैं। They are also non polluting, ये नॉन पॉल्यूटिंग भी होती है। As there is no emission और smoke when this type of energy source are used. इसमें से कोई भी एमिशन या स्मोक वगैरह नहीं होता है जब हम इसको यूज करते हैं। Scientist have developed solar cooker, water charge batteries which can run car, solar car to find alternate source for fuel. तो देखिए जो हमारे साइंटिस्ट हैं उन्होंने सोलर कुकर बनाया जिसके, जिसमें हम लोग सोलर, सोलर एनर्जी का यूज कर सके, वाटर चार्ज बैटरी बनाया है ना, जिसमें हाइड्रो एनर्जी विंड का यूज कर सके। तो ये सब अल्टरनेटिव सोर्स ही कहलाते हैं जिसे हम लोग आसानी से रिन्यू कर सकते हैं। Second is the biogas. The planet is a source of life, plant, humans and animal. Human excrement, animal dung, rotting vegetable and fruit emit gases. देखिए जो एनिमल डंग्स होते हैं, है ना, ख़राब वेजिटेबल और फ्रूट्स होते हैं, ह्यूमन एक्सक्रीमेंट होते हैं, ये सब क्या करते हैं, एक गैस एमिट करते हैं, मतलब जब इसका वेस्ट बनता है उसमें से गैस एमिट करते हैं और ये क्या हो जाती है, जो वेस्ट है वो चैनलाइज्ड हो जाता है और बायोगैस क्रिएट हो जाती है। तो इस तरीके से हम लोग बायोगैस का भी यूज करते हैं अपने घर में खाना बनाने के लिए। बड़े-बड़े जो शहर है ना, वहाँ पे बायोगैस का बहुत ज़्यादा यूज किया जा रहा है। अपने यहाँ तो नहीं हो रहा है इतना, लेकिन जितनी बड़ी-बड़ी सिटी हैं वहाँ पे बायोगैस का बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है। It is supply to home for creating fuel. तो ये हो गए रिन्यूएबल सोर्स के यूज। अब हम लोग देखेंगे effect of our utilization of fossil fuel. अब यदि हम बहुत ज़्यादा यूटिलाइज करेंगे फॉसिल फ्यूल का, तब हम पर क्या इफेक्ट पड़ेगा उसको हम लोग देखेंगे। There are many concern that exist about the excess use of fuel by mankind the by mankind. The following are the effect of such excesses. Non renewable. It would take million of years to replace coal and oil, and this means that once th- these non-renewable sources are completely used up, there is nothing more left. तो देखिए हम लोग जानते हैं कि जैसे कोल वगैरह हो गया है ना, ये, ये सब क्या होता है, नॉन रिन्यूएबल सोर्स होता है, इसको बनने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो यदि हम लोग इसका बहुत अधिक मात्रा पे यूज करेंगे तो आगे आने वाले टाइम पे ये कुछ भी नहीं बचेगा। Environment hazards. Carbon dioxide is released when fossil fuel are burnt. It is responsible for global warming. देखिए जब हम लोग फॉसिल फ्यूल को बर्न करते हैं ना, तो उसमें से एक गैस रिलीज होती है जिसका नाम है कार्बन डाइऑक्साइड, और ये हमारे इन्वायरमेंट को बहुत ज़्यादा इफेक्टेड करती है। इसके कारण ग्लोबल वार्मिंग की प्रॉब्लम अराइज होती है, जो कि ये फॉसिल फ्यूल ही इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग कार्बन डाइऑक्साइड से बनती है, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण बढ़ता है ग्लोबल वार्मिंग, और कार्बन डाइऑक्साइड फॉसिल फ्यूल के बर्न होने से बनता है। Every year there has been a steady rise in temperature. This has resulted in melting of polar ice cap, flooding of low low lying areas and rise in sea level. तो देखिए सी ओ टू जो बढ़ रहा है उससे हमारा हर साल टेम्परेचर इंक्रीज होता है और जो हमारे पोलर आइस कैप है वो मेल्ट हो रहे हैं, है ना, और सी लेवल जो है वो बहुत ज़्यादा राइज हो रहा है। फिर है acid rain. Pollutants are released when fossil fuel are burned. This is the main cause of acid rain. Acid rain can lead to destruction of monument made of, of brickwork or marble. Even crop are destroyed as soil become acidic and falling rain burn the crop. तो देखिए एसिड रेन क्या होती है, ऐसी रेन जहाँ पे जब ना बारिश हो तो क्या हो उसमें, उसके द्वारा एसिड हो, उसे हम लोग एसिड रेन बोलते हैं। तो एसिड रेन जो होती है वो हमारी सॉइल को डिस्ट्रॉय करती है और हमारे सॉइल पे क्रॉप्स होती हैं, तो यदि हमारी सॉइल डिस्ट्रॉय है तो हमारी क्रॉप्स पूरी की पूरी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। और इसके अलावा जो मॉन्यूमेंट्स वगैरह हैं, है ना, जो मार्बल से बने हुए, जैसे ताजमहल वगैरह है, ये मार्बल के पत्थर से बने होते हैं। तो जब इस पे, जब रेन का पानी, एसिडिक रेन का पानी जब उस पर पड़ता है तो ये मार्बल को, स्टोन को पूरी तरीके से ख़राब कर देता है। तो इस तरीके से जो ओवर यूटिलाइजेशन है फॉसिल फ्यूल का, वो हमारे इन्वायरमेंट को बहुत ज़्यादा ख़राब बनाता है। Effect on human health. Air pollution can result in asthma and lungs cancer. Children and the elderly are most most at risk. तो देखिए ये इसका हमारे ह्यूमन हेल्थ पे भी प्रभाव पड़ता है। देखिए फॉसिल फ्यूल के बर्न होने से क्या होता है, एयर पॉल्यूशन होता है, जिससे अस्थमा, लंग कैंसर जैसी डिसीजेज होती हैं और जो कि बच्चों को बहुत ज़्यादा इफेक्टेड करती हैं। During winter smoke can cause road and train accident, eye problem are also a result of population from fossil fuel. तो इस तरीके से हमारी इफेक्ट, हमारे हेल्थ पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है फॉसिल फ्यूल का ओवर यूटिलाइजेशन। फिर है coal mining. Extraction of coal from areas that have huge uh, reserves is not only a difficult and dangerous task but also poses a serious health hazard to the lives of several workers who work there. Mining destroy wide area of land and result in ecological imbalance. तो देखिए कोल माइनिंग जो बहुत ज़्यादा हो रही है उसके कारण जो वहाँ पे वर्कर हैं उनके हेल्थ पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि जो माइनिंग है वो बहुत बड़े एरिया लैंड को डिस्ट्रॉय करता है और जिससे हमारा इकोलॉजिकल सिस्टम जो है वो पूरी तरीके से इम्बैलेंस हो जाता है। तो इस तरीके से हम लोगों का ये जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो गया। I hope आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। Okay, thank you so much.